आजकल सब लोग सब कॉम्पैक्ट एसयूवीज़ की तरफ जा रहे हैं, बट एक ज़माना था जब लोगों को वैल्यू फॉर मनी एमपीवीज़ का शौक़ था और ये गाड़ी अभी भी उस ऑडियंस को बहुत ही बढ़िया तरह से केटर करती है। यह है फ़िलहाल 2024 की नई Maruti Suzuki Ertiga का VXI most value for money variant. लगभग 11 लाख रुपए ऑन रोड पे आपको ये सेवन सीटर एमपीवी मिलती है Maruti Suzuki की तरफ से, जो ट्राइड एंड टेस्टेड है और रिलायबल है। जिनको ज़्यादा पैसे नहीं खर्चने बट एक फैमिली कार चाहिए, उनके लिए आज भी ये बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन निकल कर आता है। तो आज हम इस गाड़ी के VXI variant के बारे में, हर डिटेल के बारे में बात करने जा रहे हैं। बाकी मारुति का कोई भी प्रोडक्ट खरीदना हो DELHI NCR रीजन में आपको डिटेल्स मिल रही होंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, उनको जाकर बेझिझक कॉन्टैक्ट करिए for the best deals and quickest deliveries. तो पहले तो मैं आपको चाबी दिखाता हूँ, आपको ऐसी कुछ जो दोनों की फॉब्स हैं इस गाड़ी में ऑफर करे जाएंगे। सेम ही डिज़ाइन है, मारुति सालों से इसको खींचता आ रहा है, अब इसको समय आ गया है बदलने का, but nevertheless lock and unlock के बटन्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। बाकी Ertiga आपको ऑफर करती है 1.5 लीटर का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आता है। बट ऑब्वियसली अगर सीएनजी गाड़ी आप लेंगे तो वहाँ पर आपको वो टेक नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको लगभग 85 bhp की पावर एंड 122 Nm का टॉर्क ये इंजन सीएनजी मोड में, गौर करिएगा सीएनजी मोड में निकालता हुआ दिखाई देगा। आगे की तरफ आपको यहाँ पे जो प्राइमरी हेडलैम्प सेटअप है, बेस वेरिएंट से हैलोजन मिलता है, जो अच्छी बात है। तो यहाँ पे हैलोजन बेस्ड प्रोजेक्टर आपको दिया गया है। बाकी एलिमेंट्स रिफ्लेक्टर बेस्ड हैं, इंडिकेटर भी आपको यहाँ पर हैलोजन बेस्ड ही मिलेगा। ऐसा कुछ फ्रंट ओवरव्यू है Ertiga 2024 के VXI variant का। बाकी ग्रिल की अगर बात करें तो यहाँ पर क्रोम इंसर्ट्स आपको मिलते हैं, जो डेफिनेटली इसको एक थोड़ी सी रॉयल अपील फ्रंट एंड से दे देता है। ये कलर थोड़ा सा यूनिक है, आप मुझे comment करके बताइएगा कैसा लगा आपको ये शेड। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर कोई भी फॉग लैम्प सेटअप नहीं मिलता। ये है कुछ इस गाड़ी की side profile. It looks well balanced in terms of dimensions. ऐसा लगेगा नहीं कि आप कुछ ज़्यादा ही बेसिक वेरिएंट यूज़ कर रहे हैं। बेसिक जो सारी चीज़ें हैं वो आपको इन प्लेस ही दिखाई देने वाली हैं। यहाँ पर टायर साइज़ अगर देखा जाए तो आपको 185 65 R15 15 इंच के यहाँ पर स्टील व्हील्स ऑफर करे जा रहे हैं। फ्रंट डिस्क ब्रेक्स हैं, रियर ड्रम ब्रेक्स हैं। लगभग 185 185 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको ये गाड़ी ऑफर कर रही है। नो रियर वाइपर और डिफॉगर, सीएनजी आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिलता है स्टिकर, कोई भी रूफ रेल्स नहीं है। High mount brake stop lamp आपको डेफिनेटली यहाँ पर दिखाई देगा। पीछे की तरफ चार पार्किंग सेंसर्स आपको यहाँ पर मिलते हैं।
अब सिंस ये सीएनजी वर्जन है, आपको यहाँ पर बूट स्पेस ऐसी कुछ दी गई है। सीएनजी सिलेंडर को कंसील किया गया है। 12 केजी का लगभग आपको यहाँ पर सीएनजी सिलेंडर मिलता है। सीट्स को आप डेफिनेटली फोल्ड करके बूट स्पेस को इंक्रीज कर सकते हैं, तो ये फ्लैट बेड बन जाएगा एंड इसके ऊपर भी आप सामान यहाँ पर रख सकते हैं। इंसुलेशन यहाँ पे बढ़िया तरह से करी गई है। In terms of the door pad, अब यहाँ पर आपको बेज कलर के प्लास्टिक्स ही मिलते हैं जो इंटीरियर्स में भी रन करते हैं। यहाँ पर एक ब्राउनिश कलर की आपको स्ट्रिप मिलती है। O R V Ms electrically adjustable हैं और रिट्रैक्टेबल हैं। यहाँ पर आपको ऑल फोर पावर विंडोज़ मिलते हैं। सारे कंट्रोल्स एज इट इज़ जो पेटेंटेड जो ट्रेडिशनल मारुति की डिज़ाइन लैंग्वेज है वही यहीं पर फॉलो करी गई है। यहाँ पर छोटा सा कबी होल है। स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पर आपको मैगजीन होल्डर, बॉटल होल्डर मिलता है एंड आपकी जो सीट्स हैं फैब्रिक बेस्ड ही हैं, बट हेडरेस्ट काफ़ी चौड़े और अच्छे रखे गए हैं। इनफैक्ट सीट्स भी बोल्स्टरिंग के मामले में काफ़ी इम्प्रेसिव हैं। यहाँ पर आप सीट को हाइट के लिए एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, तो वो एक फीचर है जो आप शायद मिस कर सकते हैं। अब इंटीरियर्स में आने के बाद ऐसा कुछ ओवरव्यू आपको यहाँ पर मिलता है। ऐसा कुछ लेआउट है, वाइड एंगल में आप एक बार ही देख लीजिए। फिर हम टर्न बाय टर्न सारे फीचर्स पे गौर करते हैं। तो पहले तो आपको टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील मिल रहा है, बेज कलर की यहाँ पे फिनिश रखी गई है, जिसके कारण गाड़ी एरी और प्रीमियम ज़्यादा फील होती है। Definitely I personally like lighter colours, but अगर आपको ब्लैक इंटीरियर्स का शौक है तो डेफिनेटली ये आपके लिए एक चीज़ बन सकती है कॉज ऑफ कंसर्न। बाकी यहाँ पर आपको दो एयरबैग्स मिल रहे हैं VXI वेरिएंट के अंदर, ABS, EBD, brake assist, ESP और हिल होल्ड भी आपको बेस वेरिएंट से यहाँ पर दिया जा रहा है। इसके अलावा आपको यहाँ पर चार एयरबैग्स का जो ऑप्शन है वो सिर्फ ZXI plus top of the line variant में मिलेगा। यहाँ पर स्टीयरिंग व्हील आप देखिए, steering mounted audio controls conventional Maruti जैसे ऑफर करता है। यहाँ पर आपको call accept decline and phone को ब्लूटूथ से कनेक्ट करने का जो ऑप्शन है दिया जाएगा। आप MID देखिए, MID आपको काफ़ी यहाँ पे डिसेंट लगने वाली है। हालांकि आपको दो ये जो स्टिक्स हैं, जो स्टॉक्स हैं, डंडियाँ, वो आपको यहाँ पर दी जाएंगी, तो आपको इन्हीं के साथ इसको यूज़ करना पड़ेगा। तो trip A B average fuel economy में आप यहाँ से स्विच कर सकते हैं। तो आपको टॉर्क एंड पावर के ग्राफिकल आउटपुट्स भी यहाँ पे दिखाएगा। So this is a decent TFT display. लगभग चार इंच का आपको यहाँ पर साइज मिलता है। ट्रिप ए बी आप यहाँ से स्विच कर पाएंगे। Top speed 220 kilometres per hour तक आपको मिलती है। एंड सिंस ये सीएनजी वर्जन है, आपको यहाँ पर दो फ्यूल गेजेस मिलती है, एक लेफ्ट हैंड साइड पे सीएनजी के लिए और राइट हैंड साइड पे आपको पेट्रोल के लिए फ्यूल गेज दी जाती है। लेफ्ट हैंड साइड पे wiper controls, right hand side पे आपको हेडलैम्प रिलेटेड टॉगल्स मिलते हैं। अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे, आप यहाँ से ESP on and off कर सकते हैं एंड सीएनजी में स्विच करने के लिए आपको यहाँ पर बटन्स दिए गए हैं। बीच में आते हुए दो दिन का आपको यहाँ पे ऑडियो सिस्टम मिलता है। अब ये टच स्क्रीन नहीं, बट आपको यहाँ पर फेदर टच बटन्स मिलते हैं जैसा मारुति बुलाता है। एक बार इसको मैं बंद कर देता हूँ, बट आप देख सकते हैं फेदर टच बटन हैं, कोई भी आपको फिजिकल नॉब्स या डायल्स नहीं मिलते अनफॉर्चुनेटली। चार स्पीकर्स के साथ ये ऑडियो सिस्टम आपको दिया गया है, हजार्ड लाइट का button, manual climate control unit, 12 volt का charging socket, USB aux and यहाँ पर आपको ट्विन कप होल्डर्स मिलते हैं वेंटिलेशन के फीचर के साथ। ये डेफिनेटली एक यूनिक चीज़ है जो Maruti Suzuki ने करी है। Five speed manual gear box आपको मिलता है एंड लेयर्ड डैशबोर्ड है, आपको अलग अलग टाइप के प्लास्टिक्स मिलते हैं तो वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। ग्लव बॉक्स ऐसा कुछ है, डिसेंट साइज़ का है। आपको इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ, म्यूजिक सिस्टम के साथ रादर यहाँ पर एक रिमोट भी दिया गया है। हालांकि आप यूज़ नहीं करता कोई आजकल के ज़माने में रिमोट, बट आपको डेफिनेटली ये दिया जा रहा है। रेयर डोर जो है Ertiga का काफ़ी बड़ा है in terms of dimensions. I mean आपको थोड़ा सा अब्सर्डली बड़ा लगेगा, तो टाइट स्पेसेस में इसको खोलने में शायद आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है, बट उसके कारण आपको घुसने और उतरने का जो एपर्चर है वो काफ़ी ज़्यादा वाइड लगने वाला है। एक बार आप यहाँ पे देखिए, घुसना और उतरना लंबे लोगों के लिए या जिनको बैक प्रॉब्लम है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाएगा। इसलिए ये गाड़ी फैमिली पर्पस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है अपने सेगमेंट में। यहाँ पर बेज कलर के प्लास्टिक्स आपको मिलते हैं, हार्ड प्लास्टिक्स ही हैं, बट यहाँ पे क्रोम बेस्ड डोर हैंडल है, पावर विंडो का बटन, चौथा स्पीकर जो है आपको यहाँ पे, मतलब तो पीछे के दो स्पीकर्स हैं आपको सेकेंड रो में डोर के ऊपर प्लेस्ड मिलते हैं। यहाँ पर एक बॉटल होल्डर है और एक मैगजीन होल्डर आपको मिलता है। यहाँ पर सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में आप जो है सीट्स को फोल्ड कर सकते हैं। और ये जो फीचर है आपको ऑब्वियसली बेस वेरिएंट से स्टैंडर्ड दिया गया है, बिकॉज इस गाड़ी में आपको कोई भी फाइव सीटर वर्जन नहीं मिलता, तो आप दोनों ही पार्ट्स को अलग-अलग फोल्ड कर पाएंगे थर्ड रो को एक्सेस करने के लिए। यहाँ पर आपको ब्लोअर स्पीड कंट्रोलर भी मिलता है, जिसके अलग-अलग मोड्स आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं फ़ैन स्पीड के लिए। अब आपको सिर्फ ये ब्लोअर ही दिया गया है सेकेंड रो में, इसके लिए आपको नया कंप्रेसर नहीं मिलता, तो जो फ्रंट रो की हवा है उसी को ये खींच के रेयर पैसेंजर्स को डिलीवर करेगा। तो ऐसा मत सोचिएगा कि ये एक पूरा एयरकॉन यूनिट है जो यहाँ पर नया लगाया हुआ है, which is not even expected at this price point. इसके अलावा 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ पर दिया जा रहा है। तो ये तो कुछ हो गई Ertiga VXI 2024 आपके लिए। आपको कैसा लगा ये पर्टिकुलर वेरिएंट मुझे comment करके ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching this video.